नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष ज़रा हट के में। मैं हूं आपके साथ आपका ASTROFRIEND santosh santoshi. रात 11 बजे फेसबुक पेज पर हम लाइव होते हैं, आप आ सकते हैं। जानकारी विशेष ये है कि आप सब हमसे मुलाकात कर सकते हैं गाज़ियाबाद में, मुंबई, पुणे, भोपाल में। भोपाल की तारीख अप्रैल के लास्ट में है, 23 और 24 अप्रैल भोपाल। आज चर्चा बृहस्पति के राशि परिवर्तन की, जो 5 अप्रैल की रात परिवर्तन ले रहे हैं। 13 महीने के लिए बृहस्पति आएंगे कुंभ राशि में। चर्चा आज मिथुन राशि की हम करेंगे, जिनके नवम स्थान पर बृहस्पति परिवर्तित होकर के आ रहे हैं। नवम स्थान भाग्य भाव होता है, माफ कीजिएगा, कर्क राशि मिथुन का तो हो चुका है। आज चर्चा करेंगे कर्क राशि की। कर्क राशि वालों के लिए बृहस्पति का यह खास परिवर्तन आठवें है, अष्टम भाव में है। अष्टम भाव का बृहस्पति आपके लिए क्या कुछ लेकर आया, क्या कुछ लेकर जाएगा। बृहस्पति अष्टम में क्या फल देते हैं? देखिए, कोई भी सौम्य ग्रह कभी भी 6, 8, 12 में शुभ नहीं हो सकता किसी भी संदर्भ में। तो बृहस्पति कर्क राशि वालों के लिए आठवें आकर के शुभ तो नहीं है। वजह, बृहस्पति बहुत बुरी पोजीशन पर रहेंगे। कर्क वालों के लिए एक तो ये छठे भाव के स्वामी होते हैं और एक नवम स्थान के स्वामी हैं। तो एक जगह अपने से तीसरे और अपने से दूसरे। अब छठे के स्वामी होकर के अष्टम में आए, विपरीत राजयोग कहने के लिए बनता है, लेकिन ये आपको मेंटली डिस्टर्ब करेगा, मतलब आपको मानसिक रूप से परेशान करेगा। मैंने विपरीत राजयोग पर बहुत सारे वीडियोस पहले बनाए हैं कि 6, 8 का संबंध तांत्रिक क्रियाएं, प्रेत बाधा, पितृ ऋण, तमाम तरह के दोष पैदा करता है, बहुत बहुत बुरा होता है। 6, 8 का किसी भी तरह का संबंध कुछ एक्सेप्शनल केस में मैंने ठीक ठाक देखा है, अदरवाइज तो कभी हमने इसको सही नहीं पाया है। तो आइए शुरुआत करते हैं और बताते हैं एक एक करके कि क्या फल इनका है।
शिक्षा के मामले में पंचमेश मंगल राहु के साथ ऑलरेडी बैठा है और पंचम भाव के स्वामी मंगल की स्थिति पीड़ित होने के कारण बृहस्पति बहुत अच्छा कुछ नहीं कर पाएंगे और आपको परेशान ही करेंगे। तो शिक्षा के मामले में आने वाले 13 महीने का शुरुआती समय स्ट्रगलर के रूप में आपको इस्टेब्लिश करेगा। आप संघर्ष करेंगे, पढ़ाई के लिए जद्दोजहद करेंगे, मेहनत करेंगे, बहुत समझ में कम आएगा। कोई रिजल्ट बहुत अवेटेड रिजल्ट था वो नेगेटिव दिखाई देता है, बहुत अच्छा नहीं दिखाई देता। मंगल राहु की युति के कारण ऐसा संभव हो रहा है। राहु को थोड़ा बहुत आपको शांत करने की आवश्यकता है। शिक्षा के मामले में कहीं नई जगह एडमिशन आदि के लिए अगर आप विचार कर रहे थे तो आप कदम बढ़ा सकते हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो बिजनेस खास तौर पर कर्क राशि वालों के लिए दसम भाव मेष राशि, यहाँ से भी मंगल पीड़ित अवस्था में है, तो बृहस्पति इनका भी बहुत साथ नहीं दे पाएगा आठवें आकर के, तो पैसा खर्च अधिक कराएगा, लाभ कम करा पाएगा। बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा, पार्टनरशिप तोड़वाएंगे ये और भाग्य को प्रभावित करेंगे। भाग्येश होकर के अष्टम में आ गए हैं और परम शत्रु राशि में आए हैं, कहीं से भी ये ठीक फल नहीं दे पाएंगे। तो बृहस्पति की स्थिति व्यापार के लिए भी बहुत अच्छी नहीं कही जाएगी। प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो फिर भी ठीक है, लेकिन मेहनत बहुत करवाएंगे ये। यहाँ पर थोड़ा सा भाग्य साथ देगा और आपको मेहनत करके उसका रिजल्ट प्राइवेट सेक्टर में दिखेगा। बहुत भाग दौड़, यहाँ जाओ वहाँ जाओ ऐसे जाओ, मतलब पूरा 13 महीना बैग कंधे पर, कपड़े बैग में, और आप प्रवास में भागते रहेंगे। ट्रांसफ़र प्रमोशन की संभावना अगस्त सितंबर के बाद जाकर के कुछ हद तक संभव लगती है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए रास्ते बहुत अच्छे सुगम होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए बहुत शुभ होगा। खास तौर पे गुप्तचर विभाग, CBI, IB, raw, police, खुफिया तंत्र जितने भी हैं, इस डिपार्टमेंट के लोगों को विशेष लाभ मिलेगा गवर्नमेंट सेक्टर में। आउट ऑफ टर्न प्रमोशन, मकान का सुख, वाहन का सुख, ये सब कुछ बृहस्पति देने जा रहे हैं। बहुप्रतीक्षित आपको लाभ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन के मामले में सुख, सौहार्द, समृद्धि संभव है।
सप्तमेश शनि स्वग्रही हैं, तो यहाँ पर स्थिति सब कुछ सामान्य रहेगा। लाभ के अवसर पैदा होंगे, पत्नी के साथ पति के साथ रिश्ता मधुरता की तरफ रहेगा, एक दूसरे के प्रति विश्वास बढ़ेगा, एक दूसरे से सुपीरियर होने की जो भावना थी कि नहीं मैं बेहतर मैं सही, मैं बेहतर मैं सही, इससे आप लोग बचेंगे तो दाम्पत्य जीवन एक बार पटरी पर आता हुआ दिखाई देगा। कर्क लग्न कर्क राशि की बात कर रहे हैं, मैरिड लाइफ पटरी पर आता हुआ दिखाई देगा, ईगोज आपके साइड हो जाएंगे, तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। <laughs> क्या चाहिए। लव लाइफ की स्थिति में मैं थोड़ा सा इम्बैलेंस सिचुएशन देख रहा हूँ, क्योंकि पंचम से चतुर्थ अष्टम में आए हैं। ये जो अष्टम भाव है जहाँ बृहस्पति बैठ गए कुंभस्थ होकर के, वो आपके प्रेम भाव से चौथा है। यहाँ पर प्रेमी प्रेमिका का सुख कम करते हैं, पंचम से चतुर्थ प्रेम का सुख, तो वहाँ पर कम करेंगे। कैसे कम करेंगे? आप दोनों के बीच सेक्सुअल अट्रैक्शन बढ़ जाएगा। तो जब ये होने लगता है तब वो नहीं होता है, तब स्नेह खत्म होता है। तो वो चीज़ थोड़ा सा कम करिएगा जिससे आप लोगों के बीच स्थिति ठीक रहे। शादी के मैटर पर जो आपका लव लाइफ है वो टल जाएगा। हो सकता है शादी आप बहुत मतलब टूट ही जाए, तो ऐसी भी संभावना बनती है। स्वास्थ्य, हाँ ये मामला गड़बड़ है, क्योंकि अष्टम भाव हेल्थ इश्यूज का ही होता है। डाइजेशन प्रॉब्लम भयानक, लीवर प्रॉब्लम सुपर भयानक, लीवर प्रॉब्लम, गायनी प्रॉब्लम्स भयानक, गुप्त रोग भयानक, यूरिन इन्फेक्शंस भयानक। अष्टम भाव जिन जिन चीज़ों से संबंधित है वहाँ पर बृहस्पति बैठ करके स्थान हानि करेंगे ही करेंगे। कोई चारा नहीं है, कोई हल नहीं है, झेलना ही झेलना है आप लोग को। तो ये आपको बहुत ध्यान देना है, हेल्थ पर बहुत कॉन्शियस रहना है। योगा, प्राणायाम, आयुर्वेदिक औषधियाँ खूब लीजिएगा, बिल्कुल डाइट वगैरह एकदम से पंक्चुअल, अनुशासित एकदम से लेकर चलिएगा, नहीं बता दे रहे हैं बहुत पछताएंगे 13 महीने। तो जो सबसे वर्स्ट है कर्क लग्न कर्क राशि वालों के लिए बृहस्पति ट्रांजैक्शन का, that is only health issue, बाकी तो सब निपट जाएगा। 4-6 महीने के लिए भी आप एडमिट हो सकते हैं if you are 60+, तो आपके लिए बहुत सावधान रहना है। अब हम आप सबको उपाय बताते हैं अष्टम में आए बृहस्पति का। शनिवार के दिन खिचड़ी खाइएगा, पहला उपाय, हर शनिवार खिचड़ी बने। दूसरी चीज, नॉनवेज इवन एग नो। पत्थर सत्यानाश करते हैं तो फिंगर्स में पत्थर ना पहनिएगा, सभी फिंगर्स को ब्लैंक रखिएगा, रिक्त रखिएगा। ये उपाय है, ये उपाय है।
और नाभि पर इंडेक्स फिंगर से, तर्जनी अंगुली से नाभि पर हल्दी घिस कर, खड़ी हल्दी घिस कर पत्थर पे टीका लगाइएगा। बस इतना करना है। ये कर्क लग्न कर्क राशि वालों के लिए बृहस्पति से सकारात्मकता लेने और बृहस्पति की नकारात्मकता को कम करने का सॉलिड उपाय है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का ये प्यार हमारे साथ बना रहे। हम अनुमति चाहेंगे और ये भी कहेंगे कि आप लोग हमसे मुलाकात कर सकते हैं आने वाले समय में गाज़ियाबाद, मुंबई, पुणे और भोपाल। 23-24 अप्रैल को भोपाल रहेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और गृहदीप मंगा सकते हैं आप लोग अपनी समस्याओं के आधार पर। अगर आपको नहीं पता है कि आपकी कुंडली क्या है, आप कितने बजे पैदा हुए हैं, कितनी तारीख को, तो अपनी प्रॉब्लम्स लिखिए, जो भी प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम लिखने के बाद गृहदीप लिख दीजिए। कौन सी गृहदीप कब आपको कितनी जलानी है सब आपको बता दिया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।